इसका मतलब क्या होता है और इस सेटिंग से क्या क्या कर सकते हैं सब कुछ हम जानेंगे इसी विडियो के अंदर जैसा कि अभी आप देख सकते हैं मैं अभी वट्सप पर आउनलाइन हूँ तो यहाँ पे यह बंदा मेरा आउनलाइन देख पा रहा है तो अब अगर आप चाह 001 पर रखोगे तो आपके कॉंटैक्ट में हो ना हो कोई फरक नहीं पडता है सब को आपका जो online है वो दिखेगा तो अभी देख सकते हैं इसको online दिख रहा है यह मेरे contact में है तो आपको करना क्या है यहां पर आपको इस setting में same as last scene कर देना है और यहां पर आपको कर देना है nobody और जैसे ही आप इसे back करोगी तो आपका online इस बंदे को नहीं दिखेगा तो यह दो को मैंने back किया और देखो उसको online hide हो गया देख लिए इस बं पर online हो यह चीज आप किसी और को दिखाना चाहते हो या नहीं दिखाना चाहते हो यह setting यहां से आप कर सकते हो इस्तेमाल इन ही चारो settings को करके आप online को छुपा सकते हो और दिखा भी सकते हो तो मानलो कि अगर आपको सिर्फ अपने दोस्तों को ही online दिखाना है तो आप क्या करो कि my contact पे कर दो और जितने भी आपके contact सेफ होंगे सिफ उन्हीं को आपका online दिखेगा और वस यहाँ पे same as last thing कर दो और back करते ही आपको देखना कि इस बंदे को online दिखने लगेगा तो देखो मैंने जैसे ही back किया इसको देखो online मेरा दिखने लगा तो यह चीज इस setting का मतल कहती है कि आप whatsapp पर अभी online हो आप ये चीज किसको किसको बताना चाहते हो सभी को बताना चाहते हो तो everyone पे कर दो अगर आप सिर्फ अपने contact को बताना चाहते हो तो my contact कर दो और उसके बाद यहाँ पे same as last thing, यहाँ पे same as last thing तो बाकि यह setting यहाँ पे भी online वाला में भी apply हो अगर आप जानना चाहते हैं कि सेम एज लास सीन का मतलब क्या होता है तो अभी जो आपको वीडियो दिख रहा होगा दाहीने साइड उस पर किलिक करो और इसका मतलब ही समझ लो